नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक और आज जो वीडियो मैं लेकर आया हूं आपके लिए वो है पॉपकॉर्न Reactions का वीडियो और इसका टाइटल है rain save Pakistan, India 266 score unachievable says Pakistani public. तो जैसा कि आप सबको पता है कि बारिश की वजह से एशिया कप का जो इंडिया और पाकिस्तान का मैच था वो धुल गया, नहीं हो पाया। इंडिया की इनिंग पूरी हुई थी, दो सौ छियासठ रन का टारगेट था, ऑल आउट हो गई थी टीम इंडिया। लेकिन उस ग्राउंड पर वाकई दो सौ छियासठ क्या पाकिस्तान चेज कर पाता, ये आगे मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले देख लेते हैं कि पाकिस्तानी पब्लिक क्या कह रही है। चलिए।
सर, आज पाकिस्तान और इंडिया का मैच हुआ, बारिश ने किस टीम का फायदा किया, पाकिस्तान का या इंडिया का? किस टीम के लिए फायदेमंद रही है रेन?
यार सच तो यह है कि पाकिस्तान को इसका फ़ायदा हुआ है।
कैसे?
आपको नहीं पता जितना उन्होंने टारगेट दिया है, क्या पाकिस्तान इतना चेज़ कर सकती थी?
सर सिर्फ दो सौ छियासठ था
बस। और भाईजान पाकिस्तान है वो, वो कोई ऑस्ट्रेलिया या इंग्लैंड नहीं है जिसे आप कह रहे हैं कि इतना वो बना लेते। पाकिस्तान अभी ये लास्ट जो अफगानिस्तान के ख़िलाफ़ खेले हैं तो कितने पे गए हैं पता है आपके सामने हुआ है।
यार मुझे जो लगता है ना, जो पिच फैक्टर था आज और जो हमारी टीम की परफॉर्मेंस थी, मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान थोड़ा सा ना इसमें पाकिस्तान को थोड़ी फेवर मिली है इस डिसीजन से, क्योंकि पिच का जो फैक्टर था मुझे ये लग रहा था कि जो पाकिस्तान की टीम है ना वो इतना रन चेंज ना कर पाए, क्योंकि वो टोटली जो है ना वो बाबर के ऊपर इंहिसार करते हैं। अगर बाबर आउट जल्दी हो जाते हैं ना तो अर्ली ऑन की विकेट्स गिरना शुरू हो जाती हैं और मिडल ऑर्डर में कोई इतना स्ट्रॉन्ग बैट्समैन नहीं है सिवाय इफ्तिखार अहमद के।
ऑब्वियसली इंडिया के लिए बारिश लकी साबित हुई है, क्योंकि पाकिस्तान के लिए बिल्कुल इजीली चेजेबल था स्कोर।
अच्छा।
जैसी पिच थी गीली हो चुकी थी, ना उन्हें स्विंग्स मिलनी थी ना बाउंस मिलने थे, तो इजीली चेज हो सकता था।
हम्म।
और नहीं देखिए, पहले तो हमें लग रहा था कि ठीक है पाकिस्तान।
ये जो भाई साहब ने बात कही है ना, मुझे लगता है कि ये क्रिकेट को बहुत ज़्यादा करीब से नहीं जानते हैं, क्योंकि क्रिकेट को करीब से जानने वाले <laughs> ये समझते हैं कि पिच के गीले होने का क्या मतलब है। और ये वाकई बारिश के माहौल में पिच जब गीली हो उसमें सेकंड इनिंग खेलना बहुत ही ज़्यादा टफ होता है, बहुत ज़्यादा टफ होता है। और दो सौ छियासठ तो दूर, मुझे लग रहा है कि ढाई सौ रन भी होते हैं ना तो उसे चेज करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। भाई क्रिकेट के जानकार हूं, बताओ क्या मैं गलत कह रहा हूं क्या? बारिश की वजह से पिच में नमी वैसे ही ज़्यादा थी, पिच गीली थी। भाई कवर्स तो थोड़े लेट से आते हैं ना, तब तक पिच पर पानी एक बौछार पड़ जाती है और उस पिच पे गेंद उठती नहीं, और जब गेंद लो रहने लगती है तो बैट्समैन के लिए खेलना बहुत मुश्किल होता है और गेंद स्लिप भी होती है, तो बहुत मुश्किल होता है गीली पिच पर खेलना। तो मुझे लगता है कि भाई को ज़्यादा ज्ञान नहीं था, इसलिए मैं कह रहा था कि दो सौ छियासठ का स्कोर अच्छा स्कोर था और चेज करना सेकंड इनिंग में गीली पिच पर पाकिस्तान के लिए बहुत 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 मुश्किल था। देखिए क्रिकेट में कुछ भी निश्चित नहीं होता, लेकिन जो चीज़ें समझ में आती हैं, जो आ, हमने इतिहास में देखा है कि भाई गीली पिच पर सेकंड इनिंग खेलना बहुत मुश्किल है, करीब करीब नामुमकिन।
जीत जाएगा, जिस तरह आउट हुए थे ऊपर से रोहित शर्मा, विराट कोहली और शुभमन गिल, श्रेयस अय्यर का बड़ा अच्छा कैच पकड़ा था उसने। लेकिन उसके बाद जब ईशान किशन और हार्दिक पांड्या से आए हैं विकेट पे, उन्होंने बता दिया भाई हर बंदा इंडियन टीम में विराट कोहली है, किस किस को आउट करोगे, ठीक है। उन दोनों के माथे पे मैंने zero zero point zero zero one percent भी प्रेशर नहीं देखा। उसने हारिस रऊफ को छक्के मारे, उसने नसीम शाह को बाउंड्रियाँ मारी, शदाब को उसने बाउंड्रियाँ मारी, ईशान किशन ने क्या बारी के लिए प्रेशर ही उसने तोड़ा। और जितना स्कोर उन्होंने कर दिया था ना वनडे में, ये मैंने अपने लड़कों से पूछना था जो कह रहे थे ये स्कोर चेज हो जाना, ये स्कोर नहीं चेज होना था। जिस तरह की विकेट था, जिस तरह का विकेट था, 230-40 वाला विकेट था, और ये 200 जो 266, आप हिसाब लगा लो, Jasprit Bumrah Indian batting lineup का तीसरा हाईएस्ट स्कोरर था आज, 16 स्कोर उसने किया था।
टू सिक्सटी सिक्स चेजेबल नहीं था।
उसके बाद ईशान किशन और हार्दिक पांड्या थे, मेन तो वही थे ना।
हाँ जी।
लेकिन जितना ये स्कोर हो गया था, ये किसी वजह से पाकिस्तानी टीम चेज कर सकती थी, ये मैं आपको बता दूं। ऊपर से आगे जब बुमराह ने बॉल करने थे ना, और जिस तरह का विकेट था इस टाइम, बुमराह आपको पता है एक तो क्रॉस एंगल बॉल करता है, एंगल ला के जब अंदर आना था तो कभी भी बॉल बैठ सकता था। और जेनमन ये मैं शर्तिया वहाँ पे भी लड़कों को कह रहा था जब मैं देख रहा था कि सेंटर वाला डंडा होना बाबर का <laughs> बुमराह की गेंद, मैं आपको ये सही बात कर रहा हूँ।
सी है
तो इंडिया के पास इतनी डेंजर बॉलिंग लाइन थी कि वो पाकिस्तान बैट्समैन को पकड़ पाए?
नहीं, उनके पास इतनी डेंजरस नहीं थी, लेकिन जो उनका बॉलर बुमराह ने जैसे कम बैक किया है, अभी रिकवर होके अभी वो आए हैं, और दूसरा उनके पास सिराज था, ठीक है। तो मुझे ये लगता है कि ये बॉलर्स जो थे ये थोड़ा सा मतलब डिस्टर्बेंस क्रिएट कर सकते थे पाकिस्तानी बैट्समैन के लिए एज सच।
तो तो
लेकिन फिर भी मुझे ये लगता है जो पाकिस्तानी बैट्समैन जो है ना वो टोटली रिलाई करते हैं बाबर पे।
अच्छा,
अगर बाबर अर्ली ऑन आउट हो जाए तो हमारी लाइन लग जाती।
कहते हैं कि इंडिया के पास विराट कोहली है, उनकी पूरी टीम विराट कोहली पे चलती है, पर आज ईशान किशन ने और पांड्या ने उनको प्रूव किया कि हम पूरी टीम हमारी विराट कोहली है।
बिल्कुल, वो एज ए टीम खेलते हैं। हमारी टीम में अच्छी बात है, ठीक है, उनमें आपस में काफ़ी है, ठीक है, बॉन्डिंग्स काफ़ी अच्छी है, लेकिन परफॉर्म करना भी एक चीज़ होती है। आपको अगर आपका टॉप ऑर्डर नहीं चला तो मिडल ऑर्डर्स को आगे उसको संभालना चाहिए। हमारा मिडल ऑर्डर नहीं संभालता आगे, ठीक है, मिडल ऑर्डर को
तो ईशान सर ईशान किशन की बैटिंग में क्या कहेंगे, उन्होंने आगे प्रेशर तोड़ा है, उन्होंने जैसी इनिंग खेली है पांड्या के साथ मिलके, पांड्या भी
हाँ बिल्कुल उनकी पार्टनरशिप बहुत अच्छी रही।
अच्छा, एक बात मुझे याद आई, मिडिल ऑर्डर का जिक्र आया है। मैं आपको सच बताऊं कि मैं मैच में थोड़ी देर मैंने मैच देखा, उसमें कमेंट्री में ये बात कही जा रही थी कि भाई देखिए इंडिया का टॉप ऑर्डर तो बहुत ज़बरदस्त है, रोहित शर्मा है, विराट कोहली हैं, ये हैं वो हैं, लेकिन मिडिल ऑर्डर जो है वो इंडियन टीम का बहुत कमज़ोर है। अच्छा, मैं सुन रहा था कमेंट्री और मुझे लगता है कि जो मेरे दर्शक हैं उनमें से भी बहुत सारे लोगों ने ये बात सुनी होगी और ये बात गौर की होगी कि जी मिडिल ऑर्डर भारत का कमज़ोर है और मिडिल ऑर्डर ने ही कमाल कर दिया। ईशान किशन हो या जो अपने पांड्या साहब हैं और या जो नीचे आए बुमराह हो, तो मैं तो ईशान किशन और पांड्या को, ये तो बिल्कुल मिडिल ऑर्डर के प्लेयर थे ना, तो मिडिल ऑर्डर ने तो ठीक ही खेला यार, 266 पहुंचाया भाई, छोटा मोटा स्कोर नहीं होता है।
है, उन्होंने गेम को रोटेट करवाया बेसिकली गेम का। अगर आपकी अर्ली ऑन विकेट्स गिर भी गई है ना, आपके दो टॉप बैट्समैन आउट भी हो चुके हैं, इससे कोई इशू नहीं पड़ता आपको, ठीक है। अगर आपके मिडल ऑर्डर जो है वो आप गेम को रोटेट करवाते रहे, मतलब बाउंड्रीज ना भी लगे, अगर आप सिंगल डबल कर रहे हैं, गेम को रोटेट करवा रहे हैं, तो जो मोराल होता है टीम का वो बिल्ड होना शुरू हो जाता है। फिर एक वक्त आता है कि जब आपकी आई साइट हो जाती है पिच पे, आप बॉलर्स को अच्छे से जान लेते हैं, तो फिर आप हिटिंग भी करते हैं। तो वही आज उन दोनों की पार्टनरशिप में हमने देखने को मिला है।
ये तो बड़ी अच्छी किस्मत है कि बचत हो गई हमारी, वरना जितना स्कोर वो करके यार बुमराह आपको चौके मार रहा है एंड पे आके, शाहीन अफरीदी से को दो चौके मारे हैं उसने, गैप में चौके मारे।
ऐसे ये गैप में चौके लगे थे।
वो तो हार्ड लक हुई हार्दिक पांड्या की, उसने स्लो बॉल किया तो कैच पकड़ा दिया उसने, वरना उसने अभी शुरू होना था। उसके मतलब कि ओवर तो अब आए थे छः ओवर, वो छः ओवर में उसने बताना था मैं क्या हूँ। वो तो हार्ड लक और हम हम पाकिस्तान टीम की गुड लक कि वो कैच हो गया उसका, मतलब स्लो बॉल था एकदम उछला, क्योंकि विकेट ही इतना तंग कर रहा था और ऊपर से जितनी बारिश हो रही थी विकेट बैठता जा रहा था, डेड होता जा रहा था, और गेंद जब उछलना था बैठना था पता ही नहीं चलना था होना क्या है।
हम्म आप देखिए,
ऐसा क्या हुआ कि अगर आज इंडिया ने जो टॉस विन किया तो उसने खुद बैटिंग की। ये देखें, अक्सर ये होता है कि जब पाकिस्तान और इंडिया का जो मैच होता है ना, उसमें जो भी टॉस विन करता है वो अगली टीम को कहता है कि आप खेलो, लेकिन आज वैसा नहीं था।
क्योंकि उनको प... हम्म
आज उसने टॉस विन की और उस, वो ख़ुद खेलने आया। क्यों?
देखिए बहुत बड़ा पॉइंट है ये, बहुत मुझे लगता है क्रिकेट को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। सब सोच रहे थे कि भाई क्यों बैटिंग ली, क्यों बैटिंग ली। इनफैक्ट मैं भी शुरू में कह रहा था क्यों बैटिंग ली, क्यों बैटिंग ली, लेकिन जब मौसम का फोरकास्ट देखा और जब मौसम की हालत देखी तो मुझे समझ में आ गया कि भैया पहले बैटिंग क्यों ली। देखिए डबल फायदा होता, एक तो डकवर्थ लुईस नियम का भी फायदा होता, बाद में बैटिंग करने वाली टीम को परेशानी होती है क्योंकि बारिश बार बार होने लगती है। दूसरा कि पिच का गीला होना बहुत बड़ा फैक्टर था ये, और रोहित शर्मा ये जानते थे कि बारिश होगी तो पिच गीली होगी, पिच गीली होगी तो धीरे धीरे पिच खराब होना शुरू होगी और इसका फायदा सेकंड इनिंग में इंडिया के बॉलर्स को मिलेगा। बॉल कब स्लिप होगी, बॉल कब बाउंस कर जाएगी, बॉल कब लो रह जाएगी, गीली पिच पर ऐसा ही होता है। <laughs>
क्योंकि वो सब जानता था कि बारिश भी होनी है, सारा कुछ होना है। और जो अगर आज हम इसको एक अच्छा टारगेट 250 या 223 या 25 तक भी होता ना, तो भी पाकिस्तान ने नहीं जीतना था, बड़ा मुश्किल था।
तो इंडिया के लिए ये टारगेट इजी था।
इंडिया के लिए तो भाईजान साढ़े तीन सौ भी होता तो उसने जीत जाना था। इंडिया तो प्रेशर में अच्छा खेलती है, आपको भी पता किस किसकी बात कर रहे हो।
तो इंडिया ने 266 दिया है, क्या उनको अपनी बॉलिंग लाइन पे यकीन था कि इतना चेज नहीं करने देंगे वो?
ये नहीं था वहाँ पे। आज जो बारिश ने काम दिखाया वो था, वो वहाँ पे खेले हैं, उन्हें पता था कि बारिश जो है ना वो मसला डालेगी।
हम्म
मैं तो ये कहता हूँ यार कि ना बारिश ने बड़ा कमाल किया है। अगर बारिश ना होती ना तो पाकिस्तान ने मैच हार जाना था, क्योंकि 250 भी अगर होता तो वो पाकिस्तान के लिए एक पहाड़ होता, तो प्रेशर में पाकिस्तानी टीम नहीं खेल सकती।
वो इंडिया है, उस पर प्रेशर जब आता है तो वो और अच्छा खेलता है, चाहे वो कोहली हो चाहे वो रोहित शर्मा हो, वो अच्छा खेलते हैं, प्रेशर में खेलते हैं। हमारे वो नहीं, हाँ, हमारा तो ये होता है कि तू चलते मैं आया। कि इरफान पठान है, उन्होंने दो ट्वीट की हैं, एक उन्होंने पाकिस्तान के हक़ में की, बल्कि दोनों हक़ में ही की हैं, जो सच है। एक तो उन्होंने कहा जी शहनशाह अफरीदी ने बड़ी अच्छी बॉलिंग की है, तो बिल्कुल ऐसा ही है कि बहुत अच्छी बॉलिंग की। मेन की जो विकटें होती हैं वही होती हैं, उसके बाद तो ऐसा कुछ नहीं होता, आपको भी पता है।
हम्म,
तो वो शहनशाह अफरीदी ने उड़ा के रख दी, ठीक है।
बिल्कुल।
दूसरा ये है कि उन्होंने कहा कि आज जो बारिश है ना उसने पाकिस्तान को बचाया है, तो भाईजान ये सच है, बारिश ने ही पाकिस्तान को बचाया है, वरना अगर आप कहते कि बारिश ना होती और वो 267 चेज़ करता पाकिस्तान, तो ऐसा कुछ भी नहीं था। आज पाकिस्तान में टीवी टूटने थे, दिल टूटने थे, बड़ा कुछ होना था। हम जज्बाती हैं ना, हम खेलते कम है लेकिन जज्बात में ज़्यादा आते हैं।
फील्डिंग में भी बॉल कभी उछल रहा था, बैठ रहा था, फील्डिंग भी नहीं हो पा रहा।
कितने कैच छूटे हैं आज, कितने कैच भी छूटे हैं, वो तो चलो इंडियन टीम की गुड लक है, कितने कैच छूटे हैं, लेकिन जितना स्कोर हो गया था ये स्कोर नहीं चाहिए होना था। चार फास्ट बॉलर थे, सिराज, बुमराह और शार्दुल ठाकुर। शार्दुल ठाकुर का वैसे ही गोडे से ऊपर बॉल नहीं आता, आज तो बिल्कुल ही घसीटा होना था और डंडा हो जाना था।
हम पाकिस्तानी तो सोच रहे थे कि दो सौ छियासठ स्कोर है, इजीली हम चेज कर लेंगे।
ओ भाईजान आप किसी भूल में थे, मैं वहाँ पे भी लड़कों को यही कह रहा था तुम किसी भूल चो, आज दो सौ छियासठ स्कोर बड़ा स्कोर है। वनडे की आप हिस्ट्री उठा लो, तीन सौ स्कोर तो अभी न अभी किसी मैच में हुआ है। दो सौ तीस चालीस स्कोर पाकिस्तान दो सौ दस दस करके जीतता रहा। क्यों? क्योंकि बॉलिंग अच्छी थी। हम किस पे रिलाई करते हैं आप मुझे बताएं, बैटिंग पे किस पे करते हैं इस टाइम?
बॉलिंग पे करते हैं, सबको पता है।
बाबर आजम पे।
बिल्कुल, सिर्फ बाबर।
तो बाबर आजम का आज बीच वाला डंडा होना था, मैं जेन्युइन कह रहा हूँ।
अब बुमराह को देखे, आधा करियर तो बेचारे का इंजर्ड ही गुजर गया है। इतने अरसे बाद वो इस फॉर्मेट का मैच खेल रहा है। अगर वो रेगुलर खेल रहे होते तो हम कह सकते थे उनके उनसे कुछ एक्सपेक्टेशन कर सकते थे, लेकिन अभी नया मैच था उनके लिए, कुछ प्लेयर भी नए थे।
अच्छा सर, आपने देखा होगा इंडिया की जो ओपनिंग है बड़ी जल्दी आउट हो गई थी। जैसे ही ईशान किशन आए हैं उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग की है और जो हार्दिक पांड्या ने भी बड़ा मज़ेदार आए खेला है। इनके बारे में क्या कहेंगे? लाइक हम जैसे कहते हैं कि हमारे पास सिर्फ बाबर आजम है, इंडिया के पास सिर्फ विराट कोहली है, पर उन्होंने प्रूव किया कि विराट कोहली के अलावा हमारी टीम बहुत स्ट्रॉन्ग है। इन दोनों के बारे में क्या ख्याल है आप?
Sir Ishan Kishan no doubt young player है, इमर्जिंग टैलेंट है इंडिया का, आईपीएल में भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है, तो उनसे हम यही एक्सपेक्ट कर रहे थे।
हम्म,
शुभमन गिल से भी कर रहे थे, लेकिन हार्ड लक उनकी वो नहीं चल सके। लेकिन ईशान किशन ने अपना बेस्ट दिया है। अभी उनके करियर का स्टार्ट है और करियर के स्टार्ट में इतना बड़ा मैच, वो भी पाकिस्तान के खिलाफ, और उसमें अपनी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दे देना इतना अंडर प्रेशर होके, बहुत बड़ी बात है।
वो भी पाकिस्तान, बिल्कुल।
और इंशाल्लाह वो आगे बहुत अच्छा खेलेगा। हार्दिक पांड्या ने तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कोई और चले ना चले, हार्दिक पांड्या ने पाकिस्तान के खिलाफ ज़रूर चलना होता है। और वो बहुत अच्छा पावर हिटर है, इंडिया का कैप्टन भी है और बहुत टैलेंट है उसमें, एक्स्ट्रा टैलेंट है।
अच्छा, इन केस अगर पाकिस्तानी टीम और सर हम अपने शाहीन अफरीदी को नहीं भूल सकते। शाहीन अफरीदी की बॉलिंग क्या लगी है, कैसी लगी है?
शाहीन अफरीदी की बॉलिंग आउट क्लास थी, वो हर बार की तरह इस दफ़ा भी इंडिया के लिए नाइटमेयर साबित हुआ है। जैसे उन्होंने रोहित शर्मा को दो आउट स्विंग करवा के एक इन स्विंग की है, धचका दिया, उन्हें समझ आने से पहले ही उनकी विकेट उड़ चुकी थी। ऐसे ही विराट कोहली के साथ थोड़ी सी हार्ड लक थी, जो मोस्टली होता है अक्सर अक्सर वो इसी तरह पाकिस्तान के खिलाफ आउट होते हैं कि बैट के साथ एज लग के इन स्विंग हो जाता है तो वो आउट हो जाते हैं।
बिल्कुल ऐसे।
बाकी विराट कोहली भी अगर टिके रहते तो ये 350 प्लस जा सकता था।
चलिए दोस्तों, वीडियो ख़त्म हो गया। देखिए, शाहीन अफरीदी के बारे में कहूँगा कि नो डाउट किसी को शक नहीं होना चाहिए, बहुत अच्छे बॉलर हैं, बहुत अच्छे बॉलर हैं और उन्होंने जो पाकिस्तान की तेज़ गेंदबाजी का जो इतिहास रहा है, जिस तरह के बॉलर्स पाकिस्तान ने प्रोड्यूस किए हैं उसमें उसी कड़ी में है वो। तो नो डाउट बिल्कुल ये नहीं भूलना चाहिए कि भाई शाहीन अफरीदी एक वर्ल्ड क्लास के बॉलर हैं, बहुत शानदार बॉलर हैं। लेकिन ये भी नहीं भूलना चाहिए कि ईशान किशन का पहला मैच था, पहला मैच जिंदगी का ओडीआई मतलब इधर और पाकिस्तान के खिलाफ, और वो भी शाहीन अफरीदी, नसीम शाह इस टाइप के बॉलर्स के सामने, और जिस तरह के लड़के ने उसने तुड़ाई की है, बैटिंग की है, जिस तरह उसने पेशेंस दिखाया है, जिस तरह उसके चेहरे पर तनाव नहीं दिख रहा था, उससे साफ जाहिर होता है कि बहुत लंबी रेस का घोड़ा है ये, बहुत लंबा चलेगा, बहुत लंबा चलेगा। और रोहित शर्मा का तो मैं शुरू से ही लग रहा था मुझे कि रोहित शर्मा जो हैं वो नहीं टिक पाएंगे। पता नहीं क्यों पिछले पाँच सात सालों में जब से मैं रोहित शर्मा को देख रहा हूं ना, उनमें एक अलग तरह का एटीट्यूड आता जा रहा है, टेकन फॉर ग्रांटेड वाली फीलिंग पता नहीं क्यों मुझे आ रही है, पता नहीं है कि नहीं है मुझे नहीं पता, लेकिन वो आती जा रही है। ओवर कॉन्फिडेंट मुझे नजर आने लगे हैं। आप लोग बताइएगा comment में कि क्या ये मैं बातें सही कह रहा हूँ नहीं कह रहा हूँ। और मतलब बहुत क्या कहूँ मैं कि फिटनेस का भी एक इशू मुझे उनमें दिख रहा है, बहुत भारी हो चुके हैं, रिफ्लेक्सेस थोड़े से स्लो हो रहे हैं जहां तक मुझे लग रहा है ऐसा। I don't know कि क्या चल रहा होगा, मैं इतना बड़ा एक्सपर्ट नहीं हूं, लेकिन जो एक आम आदमी जो थोड़ा बहुत क्रिकेट समझता है उसके लिहाज से मैं कह रहा हूं। दूसरी बात आता है विराट कोहली पर। देखिए विराट कोहली का वाकई लक खराब था, विराट कोहली के बल्ले से गेंद टच बहुत अच्छा हो रही थी, बीच में आ रही थी, लेकिन वही ना किस्मत जब खराब होती है तो कुछ कह नहीं सकते, इनर एज लगा और आउट हो गए। हार्दिक पांड्या वाला बिल्कुल सही बात थी, वो सही खेल रहे थे, सही खेल रहे थे, बहुत अफरीदी ने बहुत स्लो बॉल डाली, बॉल घुमा दी, हमने देखी उसको ऐसे बॉल घुमा दी ऐसे तो स्लो हो गई। I think 118 119 kilometre per hour की स्पीड थी उस बॉल की, और उन्होंने हल्के हाथ से खेला और सामने बिल्कुल हाथ में कैच चला गया। तो ये है। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूं कि देखिए भारत पाकिस्तान के बीच जो मैचेस होते हैं वो बड़े टसल वाले होते हैं, बल बिल्कुल अपना अपनी इज्जत दांव पे लगी होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, होना भी चाहिए, ठीक है यार मैच है और भारत पाकिस्तान का मैच है, लेकिन उसमें जिस तरह जो वो रऊफ थे, उन्होंने किसको आउट किया, ईशान किशन को आउट किया, और जिस तरह से वो उनका बिहेवियर था वो ठीक नहीं था।
विराट कोहली से जब मिलने आए तो बड़े भाई भाई टाइप से मिल रहे थे, अच्छा ऐसे है, हाँ भाई ठीक है, भाई ठीक है, दोनों ठीक अच्छे से मिले। लेकिन जो रवैया उन्होंने दिखाया ईशान किशन को आउट करने के बाद, शायद ईशान किशन को ही आउट किया था उन्होंने जहां तक मुझे याद है, जा जा ऐसे करके, मुझे लगता है कि ये उनका दोहरा चरित्र जो है वो दिखाता है। तो जो असल चीज है वो वही दिखी। विराट कोहली ने तो उनको छक्का मारा था पिछले मैच में, याद होगा, दो बॉलों पे दो छक्के मार के फिर इंडिया को जिताया था, तो इसलिए विराट कोहली के सामने तो वो ज़्यादा अग्रेसिव नहीं बन सकते थे। लेकिन ईशान किशन का पहला मैच था और वही होता है कि आपकी एक हरकत ना आपको बता देती है कि आपके अंदर क्या चल रहा है, तो अंदर वही दुश्मनी वाला फील ही है, वही भावना है। ठीक है, होता है, आप आउट करते हैं, खुशी मनाते, बहुत अच्छा, लेकिन जिस तरह से बोला ना आपने जा जा, ये थोड़ा गलत लगा मुझे एज ए इंडियन। कोई बात नहीं, स्पोर्ट्स में होता है, हर किसी का दिन आता है। <laughs> कभी हमारा भी दिन आएगा तो रऊफ साहब का जलवा देख दिखाया जाएगा हमें भी, <laughs> हम भी दिखाएंगे फिर। खैर कोई बात नहीं, मैच अच्छा था और हो सकता है कि आगे आने वाले वक्त में और भी मैचेस इंडिया पाकिस्तान के हों एशिया कप के भीतर ही, देखते हैं क्या होता है। जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।